Welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज की इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी हिंदुस्तान के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज का टॉपिक आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर बात करने वाले जो कि काफ़ी ट्रेंडिंग में है। देखा जाए तो जिस टॉपिक का नाम है उन्नीसवें एशियाई खेल 2023, जिसमें कि आप सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है ना। और जैसा कि आप सभी देख सकते हैं स्टूडेंट की सारे प्रश्न आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट और यहाँ पर एग्जाम ओरिएंटेड लिए गए हैं। और यहाँ पर इसके सारे एक्सप्लेनेशन भी आप सभी के लिए लिए। यहाँ पर बात किया जाए लोकेशन के साथ साथ सारे चीज़ को समझाने का प्रयास किया गया है, तो आप सभी के लिए क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। पहला प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का कह रहा है कि उन्नीसवें एशियाई खेल की पदक तालिका में कौन सा देश पहले स्थान पर है। कह रहा है कि उन्नीसवें एशियाई खेल की पदक तालिका में कौन सा देश आ, पहले स्थान पर है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए में थाईलैंड, बी में भारत, सी में चीन और डी में पाकिस्तान। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी के लिए जितना भी क्वेश्चन लिया गया स्टूडेंट सारे सफिशियंट है। इसका पीडीएफ भी आप सभी को प्रोवाइड किया जाएगा, तो मैं वीडियो में बताऊंगा कि आप सभी कहां से जाकर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं, प्रश्न नंबर टू। प्रश्न नंबर टू कह रहा है कि asian games 2022 और 23 का आयोजक कहां पर हुआ है। एशियन Asian Games 2022-23 का आयोजन कहां पर हुआ है। ऑप्शन नंबर ए में टोक्यो जापान, बी में होंगछोई चीन, सी में पेरिस फ्रांस और डी में इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा होंगछोई का जो शहर है जो कि चीन में है, वहीं पर इस गेम्स का आयोजन किया गया था। यहाँ पर इसके शहर को देख सकते हैं आप सभी, यहाँ पर लोकेशन में आप सभी को दिखा देता हूँ। यही वो शहर है जहाँ पर कि asian games का आयोजन किया गया है, ठीक है ना। यहाँ पर आप सभी इस लोकेशन को भी देख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। और यहाँ पर इसके लोकेशन देख लीजिए, ठीक है ना, जो कि ये जो येलो कलर का सारे जो आप सभी को दिखाई दे रहा है इसका ये आ, इसी का ये पार्ट है, ठीक है ना, आप सभी देख सकते हैं। तो अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर थ्री। प्रश्न नंबर थ्री आप सभी से पूछा गया है कि एशियाई खेलों का कौन सा संस्करण इस वर्ष 23 सितंबर दो तेईस सितंबर से 8 अक्टूबर तक होंगछू चीन में हो रहा है। करें कि एशियाई खेलों का कौन सा संस्करण इस वर्ष 23 सितंबर से 8 अक्टूबर तक होंगछोई चीन में हो रहा है। तो इसका संस्करण संस्करण की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए में कर अठारहवां, बी में कर उन्नीसवां, सी में कर इक्कीसवां और डी में कर तेईसवां। राइट आंसर हो जाए ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उन्नीसवां संस्करण हो रहा है जो कि आप सभी के चीन के शहर में हो रहा है, ठीक है ना। अगले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न number sorry four number four number प्रश्न आप सभी से पूछा गया है कि चीन के होंगचू में एशियाई खेल 2023 के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन थे? ये क्वेश्चन आप सभी का जो चल रहा है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप सभी हिंदुस्तान के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज की क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए में करा हरमप्रीत प्रीत सिंह, बी में करा सुनील छेत्री, सी में करा लवलीना बोरगोहेन और डी में करा हरमप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का, ठीक है ना। अगले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर फाइव। फाइव नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा गया है कि भारत ने कितने बार एशियाई खेलों का मेजबानी की है? करें कि भारत ने कितनी बार एशियाई खेलों की मेजबानी की है? ऑप्शन नंबर ए में एक बार, बी में दो बार, सी में तीन बार और डी में चार बार। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दो बार किया है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आप सभी का। इसके थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर कर लेते जो कि आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की इसकी बात करें तो भारत ने दो बार उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ बयासी में एशियाई खेलों की मेज़बानी की है। कितने में? तो उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ बयासी में एशियाई खेलों की मेज़बानी किया है अपना इंडिया, ठीक है ना। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं तो उससे पहले आप सभी से आगे बढ़ने से आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सभी हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे, ठीक है ना। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर सिक्स। प्रश्न नंबर सिक्स कह रहा है कि 2023 में एशियाई खेलों में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो प्रश्न नंबर छः कह रहा है कि 2023 में एशियाई खेलों में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो यहाँ पर आपसे देख सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए में करा है 103, बी में करा है 105, सी में करा है 107 और डी में करा है 109। तो यहाँ पर देखिए जो स्वर्ण पदक जीता है इंडिया ने वो 28 को जीता है और रजत पदक की बात करें तो 38 और कांस्य पदक की बात करें तो 41 और टोटल कुल मिलाकर के 107 हुआ, यानी कि वन यानी कि हंड्रेड वन हंड्रेड सेवन हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पर 107 ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ध्यान दीजिएगा। अगले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर सेवन। सेवन नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि एशियाई खेल 2023 में भारतीय घुड़सवारी टीम ने कितने वर्षों के बाद घुड़सवारी में स्वर्ण पदक जीता है? अब कितने वर्षों में घुड़सवारी को ये जीता है, ये प्रश्न आप सभी से पूछा है। ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है कि नौ, बी में कह रहा है सत्रह, सी में कह रहा है तैंतीस और डी में कह रहा है फोर्टी वन। तो राइट आंसर हो जाएगा सेवन का ऑप्शन नंबर डी यानी फोर्टी वन। अगला प्रश्न आप सभी का एट नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि आ,
कैसे कर देला हो?
किस भारतीय निशानेबाज ने एशियाई खेल 2023 में महिलाओं की 15 मीटर राइफल और तीन पेशी जीसन स्पर्धा में उन चार सौ उनहत्तर पॉइंट सिक्स आंकड़ों के रिकॉर्ड स्कोर के साथ स्वर्ण पदक जीता है? ये क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम के लिए आने वाले जो भी कमिंग एग्जाम है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। आपसे स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा, या मैं वीडियो में आपसे बताने वाला हूँ कि आप सभी कहाँ से जाकर के इसका पीडीएफ डाउनलोड कर एक छोटा सा नोट्स तैयार कर सकते हैं अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का सिफ्त कौर समरा। अगला प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का नाइन नंबर नाइन नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि एशियाई खेल 2023 में पुरुष क्रिकेट वर्ग में किस टीम ने स्वर्ण पदक जीता है? एशियाई खेल 2023 में पुरुष क्रिकेट वर्ग में किस टीम ने स्वर्ण पदक जीता है? ऑप्शन नंबर ए में भारत, बी में पाकिस्तान, सी में नेपाल और डी में श्रीलंका। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि भारत जीता है। कितना, कौन जीता है? भारत जीता है, ठीक है ना, भारत अपना इंडिया। अगला प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का दस नंबर, और दस नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि एशियाई खेलों में पुरुष एकल बैडमिंटन में भारत को कितने वर्ष बाद पदक मिला? एशियाई खेलों में पुरुष एकल बैडमिंटन में भारत को कितने वर्ष बाद पदक मिला है? तो ऑप्शन नंबर ए में है तिरालीस साल, बी में इकतालीस साल और सी में पैंतालीस साल और डी में है फोर्टी टू ईयर्स। तो राइट आंसर हो जाएगा दस का आप, आप सभी का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि इकतालीस साल बाद इसे ये पदक मिला है, ठीक है ना। <clears throat> अगले प्रश्न पर बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर इलेवन नंबर अरे दीपिका पल पल्लिकल पल्लिकल और हरि हरिदर पाल सिंधु किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए में टेनिस, बी में क्रिकेट, सी में अस, अस्कवाश और डी में टेबल टेनिस। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा र अस्कवाश, अस्कवाश हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
अगले प्रश्न पर बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर बारह। ध्यान दीजिएगा कि बारह नंबर प्रश्न आप सभी से क्या पूछा गया है। तो बारह नंबर प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने उन्नीसवें एशियाई खेलों में पुरुषों की भाला फेंक स्वर्ण पदक जीता है? तो पुरुषों की भाला फेंक स्वर्ण पदक जो जीता है आप सभी को पता होगा, जिसे गोल्ड मैन के नाम से जाना जा रहा है, Neeraj Chopra. Option number A ही आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, Neeraj Chopra is right answer हो जाएगा आप सभी का। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर तेरह। तेरह नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि दो हज़ार बाईस में एशियाई खेलों में पारुल चौधरी ने महिलाओं की पाँच हजार मीटर स्वर्ण पदक में स्वर्ण पदक जीता, स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। वह उत्तर प्रदेश के किस शहर से आती हैं? तो ये उत्तर प्रदेश के यहाँ पर स्थान के बारे में पूछा गया कि उत्तर प्रदेश के से किस शहर से आती हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का Meerut. Meerut option number one आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, मेरठ से आती है। अगला प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का चौदह नंबर की एशियाई खेल 2023 में पुरुषों की भाला फेंक प्रतियोगिता में नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक जीता, उसी स्पर्धा में रजत पदक किसने जीता है? तो उसी स्पर्धा में बात करें कि रजत पदक किसने जीता है, तो चौदह का राइट आंसर हो जाएगा option number A Kishore Kumar Jena. Kishore Kumar Jena जीते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर प्रश्न पूछा गया है कि एशियाई खेलों का उद्देश्य एशियाई देशों के बीच खेल और दोस्ती को बढ़ावा देना है। खेल की आवृत्ति पर आयोजित किए जाते हैं, तो आ, कितने साल बाद ये आयोजित किए जाते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हर चार साल बाद इसे क्या किया जाता है, आयोजित किया जाता है। अगले प्रश्न की बात करते हैं सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न आप सभी से किया जा रहा है कि प्रथम एशियाई खेल का आधिकारिक तौर पर नई दिल्ली भारत में किस वर्ष आयोजित किए गए थे? तो किस वर्ष भारत में आयोजित किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा सोलह का डी, यानी कि चार मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को आयोजित किया गया था, ठीक है ना। अगले प्रश्न की बात करते हैं सत्रह नंबर, एशियाई खेल 2023 में भारत ने किस खेल प्रतियोगिता में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीते हैं? ऑप्शन नंबर ए में एथलीट्स, बी में स्क्वैश और सी में तीरंदाजी और डी में निशानेबाजी। राइट आंसर हो जाएगा सत्रह का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सबसे ज़्यादा जो रजत ये पदक जीता है, स्वर्ण पदक जीता है, वो निशानेबाजी में जीता है, ठीक है ना। अगले प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का अठारह नंबर, एशियाई खेल 2023 में भारत ने किस खेल प्रतियोगिता में सर्वाधिक पदक जीते हैं? तो सर्वाधिक पदक की बात करें किस एशियाई खेल में जीते हैं, तो अठारह का राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि एथलीट्स में जीते हैं, ठीक है ना। अगला प्रश्न आप सभी का नाइनटीन नंबर, कौन सा खेल 2023 एशियाई खेलों में अपनी शुरुआत कर रहा है? तो कौन सा शुरुआत कर रहा है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा स्पोर्ट्स और ब्रेक डांसिंग, ये दोनों अपने खेल का शुरुआत करें, प्रारंभ करें, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी का ट्वेंटी नंबर, ट्वेंटी नंबर प्रश्न पूछा गया है कि आप सभी का कि एशियाई खेलों में पुरुषों की व्यक्तिगत कंपाउंड तीरंदाजी स्पर्धा, स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ओजस, ओजस देवताले हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न पर बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का 21 नंबर प्रश्न पूछा गया है कि 2026 में अगले, अगले एशियाई खेल कहाँ आयोजित होंगे? तो 2026 में बात करें कि कहाँ पर आयोजित हुआ, आ, किया जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा 21 का ऑप्शन नंबर ए में दक्षिण कोरिया, बी में है इंडोनेशिया, सी में जापान और डी में मने, आ, मनीला। राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 21 का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि दक्षिण कोरिया में आने वाले ट्वेंटी, अ, टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स को ये आयोजित किया जाएगा। अगले प्रश्न को बात करते हैं, काफी इंपोर्टेंट प्रश्न है आप सभी के लिए 22 नंबर कि दो हज़ार तेईस सितंबर, सॉरी, दो, अ, सॉरी, तेईस सितंबर से आठ, आठ अक्टूबर 2023 तक
কথা শুধু তো
चीन में आयोजित उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के आधिकारिक प्रायोजक के रूप में किसे नामित किया गया है? तो 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अमूल को इसमें शामिल किया गया है, नामित किया गया है। अगला प्रश्न 23 नंबर की 2022 एशिया खेल में पारुक, ये तो हो गया ना, मेरठ ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ये क्वेश्चन रिपीट कर गया। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, ट्वेंटी फोर नंबर प्रश्न जो कि आप सभी के लिए एच डब्ल्यू के रूप में होगा, जिसका आंसर आप सभी को अभी कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है ना। कह रहा कि अन्नू रानी ने एशियाई खेल 2022 में महिलाओं की भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता, वह किस राज्य से है? ऑप्शन नंबर ए में मध्य प्रदेश, बी में उत्तर प्रदेश, सी में आंध्र प्रदेश और डी में है राजस्थान। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, आप सभी जवाब दीजिएगा कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, आप सभी को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास आप तक सबसे जल्द पहुंचे।
दो।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.
दो।